केके इंटेरियर के नई वीडियो में आपका स्वागता है अज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक 10 बाई 10 के रूम में PVC वोल पैनल इंस्टोलेशन कैसे होती है और पूरा खर्च क्या आता है पैनल कौन सा लगाना चाहिए लोहे का जाल कैसे बनता है पूरा इस वीडियो में जानेंगे तो दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहा न ताकि आपको पूरा का पूरा समझ आ जाई और अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लास्ट में वीडियो को लाइक, सेर, सब्सक्राइब जरूर करना तो सबसे पहले बात करते हैं जो अपने एरिया है वो हमारा 10 फूट वाई 10 फूट का रूम है और इसमें हमने पूरे रूम में PVC सीलिंग को इंस्टोल करना है सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ जो लोहे का जाल होता है वो बांद दिया जाता है तो सबसे पहले मैं आपको दिखा पा रहा हूँ जो साइड है साइड में पूरे के पूरे साइड में हमने पैरामेटर L30 जिसको हम बोलते हैं वो टाइट की उसके बाद आप देख पा रहे हो पैरामेटर लगाए गई है पांच से छे पैरामेटर यह लाइन में बिल्कुल ऐसे लगाए है और सेम यह एजटी जीस साइड आ जाते है यह हमारा बेस का पूरा का पूरा जाल बन जाता है इस परकार से तो बेस का जो जाल बांद दिया गया था उसी हिसाब से फिर हम पूरे बेस के उपर हमने पैनल लगाए है तो देख सकते हो आप पूरे जारक कलर का हमने जो पैनल लगाया है बीच में हमने इसी नहीं छोड़ गया क्योंकि बीच में से हमने इसको डाउन करना है दुबारा से तो यह बेस पैनल लगाने के बाद अब हमने इसको डाउन करना है तो देखिए आप हमने इसके अपर दोबारा से उपर वाले के उपर दोबारा से पेरामेट्र लगा दिया और यह परकार से दो इन्च डाउन हो जाता है और टुख्ड़े लगाने स्टार्ट करते हैं चारो साइड़ से इसी परकार किया है, अपने तो आप देख सकते हो यह देखिए टुकड़े लगाने स्टार्ट करते हैं तो यह जो साइड है साइड है साइड है बंद हो जाएंगी और यह हमारा PVC वोल पैनल है अगर देखिए हमने यह 15 इंच की कटिंग कर दी है इसको इसकी और ठीकनस की अगर बात करें तो सीविंग में जो अभी परजैंट अभी हम पैनल लगा रहे है वो 8 mm वाला PVC वोल पैनल लगा रहे है टूजी हम इसको बोलते हैं इसमें गृव बना होता है लकडी जैसे इसकी लूग आती है और कटिंग किस परकार होती है इसकी वो भी मैं आपको दिखा लेता हूँ देखिए PVC पैनल की कटिंग ये इंची टेप से रखा अपने 15 इंच का काटमा है तो देखिए कुछ इस परकार से इसकी कटिंग हो जाती है बिलकुल आसानी से और ठीकनस वाईज अगर देखा जाई तो जी पैनल से काभी मजबूत होता है तो इस परकार से इसकी कटिंग होती है और देखिए टुकडो की इंस्टोलेशन ये इस परकार से इसकी टुकडो की जो इंस्टोलेशन है वो इस परकार से होगी और पूरी की पूरी ceiling कुछ complete होने के बाद एक पर पूरी complete जैसे हो जाएगी तो फिर से मैं आपको पूरी complete वीडियो दिखाऊंगा तो दोस्तों वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद और जो कोस्ट की अगर बात करें तो 120 रुपए पर square foot के इसाब से इसकी खर्च आता है जो PVC ceiling है total इसका जो खर्च है 120 रुपए पर square foot के इसाब से आजाता है अगर आप करवाना चाते हो तो 10 by 10 का room जैसे मान लेते हैं तो उसमें 12,000 रुपए PVC खा total खर्च आता है अगर आप interested हो तो description में आपको number मिल जाएगा कोई भी जानकारिया आप ले सकते हो और PVC गोल ताना लगवाना चाते हो तो आप वो भी thumb करवा सकते हो तो दोस्तो वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाज मिलते हैं नेक्स्ट उडियो में नेकर नचेफ्ट के साथ